Hello aspirants, this is Ahir and welcome you back to SSBCrackExams. Elon Musk सुर्खियों में छाए हुए हैं कपल ऑफ डेज से, ट्विटर के लिए नहीं, इस बार कुछ और रीजन की वजह से। इस बार हुआ क्या कि उनका एक रॉकेट जो कि उनकी एरोस्पेस कंपनी SpaceX द्वारा ऑर्बिट में छोड़ा गया था, उसने एक पंक्चर किया हुआ है ionosphere में। तो अब आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये सिग्निफिकेंट इवेंट क्यों है, कि इस तरीके से पहले ऑलरेडी हुआ और इसके इफेक्ट्स अर्थ पर क्या-क्या होंगे, उन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में डील करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि Elon Musk की एरोस्पेस एजेंसी जो SpaceX है, SpaceX है, उन्होंने जुलाई 19 को एक रॉकेट लॉन्च किया हुआ था Falcon 9। तो उस Falcon 9 rocket ने ionosphere में एक टेम्पोररी होल किया हुआ है। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर, अर्थ के एटमॉस्फेयर में ionosphere जो है वो टॉपेस्ट layer है। 350 किलोमीटर या फिर उसके अबव जो हमें देखने को मिलता है वो ionosphere के, ionosphere का रीजन है। तो ये SpaceX का Falcon 9 rocket जो है वो Vandenberg Space Force Base California से छोड़ा गया था। अब हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या है, देखिए कंपनी की वेबसाइट को अगर हम विजिट करेंगे तो Falcon 9 के बारे में इंफॉर्मेशन ये दिया गया है कि ये रीयूजेबल 2 स्टेज रॉकेट है और ये बहुत ही रिलायबल और सेफ ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है बोथ पीपल और पेलोड के लिए, और ये अर्थ ऑर्बिट या फिर उसके बियॉन्ड भी लॉन्च किया जा सकता है। और SpaceX के बाद SpaceX का कहना यह है कि ये दुनिया का पहला ऑर्बिटल क्लास रीयूजेबल रॉकेट है और Falcon 9 ऑलरेडी 240 लॉन्चर्स और 198 लैंडिंग्स जो है वो कंडक्ट कर चुका हुआ है, यानी कि पूरी तरीके से ये सेफ रॉकेट लॉन्चर है। अब बात यहाँ पर हुई कि जुलाई 19 जब ये रॉकेट लॉन्च किया गया तो स्काई में हमें एक फेंट रेड ग्लो देखने को मिला हुआ था, जो कि ये इमेजेस वगैरह सभी वायरल हो चुके हुए थे। और उस वक्त बॉस्टन यूनिवर्सिटी के एक स्पेस फिजिसिस्ट जेफ बमगार्टनर नाम के जो प्रोफेसर हैं, उन्होंने दरअसल इस फोटोज को स्टडी किया हुआ था और उन्होंने इसका एक्सप्लेनेशन बताया कि जो रेड ग्लो हमें देखने को मिला हुआ है दरअसल ये पंक्चर है ionosphere में, जो कि इस SpaceX के Falcon 9 ने किया हुआ है। अब देखिए ionosphere बहुत ही खास माना जाता है क्योंकि ये एज ऑफ द स्पेस में होता है, यानी कि सबसे आखिरी एटमॉस्फेयर का layer है और ये कई सारे चार्ज्ड पार्टिकल से भरा हुआ है जिन्हें आयॉन्स कहा जाता है। और NASA की माने तो कई बार हम इस तरीके के इमेजेस देखते हैं ना, जिसे हम ऑरोरा कहते हैं, तो ये जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म्स वगैरह इसी ionosphere के उन चार्ज्ड आयन की वजह से हमें देखने को मिलते हैं, जो कि सोलर प्लाज्मा रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। और कई सारे स्पेक्टेकुलर कलर्स इस तरीके से स्काई में जो दिखते हैं वो दरअसल ionosphere की वजह से ही होते हैं। और ionosphere इंपॉर्टेंट इसलिए भी माना जाता है क्योंकि radio वेव्स वगैरह जो कम्युनिकेशन और navigation के लिए इस्तेमाल करते हैं वो दरअसल इसी ionosphere में रिफ्लेक्ट होते हैं, मॉडिफाई वगैरह होते हैं। तो ionosphere में होल का मतलब क्या कि GPS सिस्टम में हमें इंपैक्ट देखने को मिलेगा, लोकेशन की एक्यूरेसी हमें थोड़े बहुत चंद फीट्स द्वारा अल्टर यहाँ पर किए जाएगी। लेकिन ये इतना सिग्निफिकेंट पंक्चर इस बार नहीं था, लेकिन फ्यूचर में इस तरीके से पावरफुल रॉकेट्स और भी लॉन्च होंगे तो उस वक्त और भी इस तरीके से पंक्चर जब ionosphere हो जाएगा तो नो डाउट हमें और भी ज़्यादा वर्स्ट केसेस देखने को मिलेंगे। ज़्यादातर इंपैक्ट हमें GPS पर ही देखने को मिलेगा।
ये पहली बार नहीं था इस तरीके का इशू Falcon 9 के साथ हुआ हो। ऑलरेडी अगस्त 2017 और जून 2022 में भी इस तरीके के इंसिडेंट्स ऑलरेडी हो चुके हुए हैं। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। Apart from that, we also provide you courses like nda, cds, afcat and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।